Yo what's up guys, welcome back once again. तो आज मैं सौम्या और हयाती का सेकंड पार्ट लेके आई हूँ। जिन्होंने इसका फर्स्ट पार्ट नहीं देखा, लिंक इन डिस्क्रिप्शन। आप इस पार्ट को एंड तक ज़रूर देखना क्योंकि इस पार्ट में सौम्या और हयाती की लव स्टोरी शुरू होने वाली है।
इन
इन दोनों की लव स्टोरी शुरू करने से पहले अगर चैनल पर पहली बार आए और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लेना। और अगर आप मुझे इंस्टा पे फॉलो करना चाहते हो तो लिंक इन डिस्क्रिप्शन।
तो
कहानी शुरू करते हैं। पिछले पार्ट में हमने देखा कि हयाती को सौम्या बहुत पसंद आती है, वो भी एक ही नज़र में उससे शिद्दत वाला प्यार हो जाता है। सौम्या जो कि एक आर्मी ऑफिसर और दिखने में बिल्कुल रफ एंड टफ। सौम्या एक ऐसी लड़की है जिसे अपने कर्तव्य से बड़ा और कुछ भी नहीं। तो जो जो लड़की सिर्फ अपने कर्तव्य को ही सब कुछ मानती हो, क्या वैसी लड़की हयाती से प्यार करेगी? क्या ऐसी लड़की हयाती को भाव देगी या नहीं?
क्या
क्या होगा चलिए देखते हैं। हयाती पराठा बना के छत पे जाती है। वो देखती है कि छत पे तो कोई है ही नहीं। फिर उसे उसकी नज़र दरवाजे की तरफ जाती है। वो देखती है कि सभी लोग जीप में बैठ के जा रहे हैं। हयाती दौड़ के उनके पास जाती है, उनसे पूछती है आप लोग कहाँ जा रहे हो? तो वो लोग बताते हैं हमें कुछ काम है और हम नहाए भी नहीं है तो हम वहाँ जा रहे हैं। हयाती उनसे कहती है क्या मैं भी चलूँ? तो वो फौजी जितने भी थे वो कहते हैं अरे वहाँ पे हम शादी में थोड़ी जा रहे हैं जो तुम्हें भी लेके जाए, हम काम से जा रहे हैं, तुम नहीं आ सकती। तो हयाती उन फौजियों की बात मान लेती है और हयाती नहीं जाती है। लेकिन जब वो सौम्या को देखती है तो उसके मन में गुदगुदी होने लगती है। फिर वो जीप वहाँ से चली जाती है और इधर हयाती अपनी बुआ के पास आती है और वो अपनी बुआ को कहती है कि बुआ चलो ना बाहर घूमने के लिए चलते हैं, मैं जब से आई हूँ बस घर में ही रही हूँ, बाहर गई नहीं। आप तो गांव में रहते हो ना, मुझे घुमा दो ना, मुझे तो गांव का कुछ भी नहीं पता है। तो उसकी बुआ कहती है बेटा तुझे बाहर का माहौल पता तो है, बाहर का माहौल अच्छा नहीं है, ऐसे ऐसे माहौल में बाहर घूमना सही नहीं। लेकिन हयाती बुआ से बहुत ज़िद करती है। वो सोच रही थी कि मैं बुआ के साथ जब बाहर जाऊंगी तो काश उसे सौम्या दिख जाए, और इसी चक्कर में वो बुआ को ज़िद कर रही थी। और हयाती तैयार हो जाती है बाहर जाने के लिए, मॉर्निंग वॉक पे जाने के लिए। हयाती अपनी बुआ के साथ बातें करते हुए जा रही थी। वो खेतों से जा रही थी क्योंकि रोड से जाना सुरक्षित नहीं था। हयाती जा ही रही थी कि तभी उसकी नज़र रोड पे जाती है। वो देखती है ये तो वही जीप है जिसमें सभी फौजी बैठे हुए थे। हयाती तुरंत दौड़ के उन उनकी जीप के पास चली जाती है और जब हयाती उसकी जीप के पास पहुंचती है, वहाँ पे जितने भी फौजी थे और सौम्या भी, सभी हयाती को देखते हैं। सभी हयाती को देख के खुश होते हैं और कहते हैं अरे तुम यहाँ, हमने तुम्हें अपने साथ आने नहीं दिया तो तुम हमारा पीछा कर रही हो क्या? तो हयाती कहती नहीं नहीं मैं किसी का पीछा नहीं कर रही, मैं तो बस ऐसे ही जा रही थी, मैंने आप लोगों को देखा तो मैं आ गई। उनमें से एक फौजी कहता है अच्छा वो तुम आ गई, वैसे भी हम घर ही जा रहे थे, एक काम करो तुम हमारी जीप में बैठ जाओ, हम तुम्हें घर छोड़ देंगे क्योंकि हमें भी तो तुम्हारे घर जाना है। तो हयाती कहती हाँ वो सब तो ठीक है, लेकिन आपको मेरी बुआ को भी बिठाना पड़ेगा क्योंकि मैं अपनी बुआ के साथ आई हूँ।
तो उसमें से एक फ़ौजी कहता है, नहीं नहीं, इतने लोगों की जगह नहीं है। तो हयाती कहती है, अरे बस दो ही लोग तो बैठेंगे। तो वो फौजी कहते हैं, नहीं, हम बस तुम्हें बिठाएंगे, अगर तुम्हें बैठना है तो ठीक है, वरना नहीं बैठोगी तो भी ठीक है। उसकी बात सुन के हयाती को अच्छा नहीं लगता और वो सौम्या को देखती है, लेकिन सौम्या तो एक नज़र उठा के हयाती को देखती ही नहीं है। सौम्या तो थोड़ा सा भी भाव नहीं दे रही थी हयाती को। फिर हयाती जिस खेत से आई थी उसी खेत में जाती है, लेकिन उसकी नज़र सौम्या पे जाती है और वो सौम्या को देखती है, सौम्या के बदन को देखती है और सौम्या के बदन पे जो वर्दी थी उस वर्दी को भी देखती है और वो उस वर्दी में बहुत खूबसूरत लग रही थी। हयाती उसको देखते हुए जा रही थी उसकी, और जाते वक्त ही उसका पैर फिसल जाता और वो पीठ के बल गिर जाती है और गिरने की वजह से उसके कमर में बहुत चोट आती है, वो अच्छे से खड़ी नहीं हो पा रही थी। सभी फौजी जीप से उतरते हैं, सौम्या सबसे पहले आती है और वह हयाती के उठाती है। हयाती को बहुत दर्द हो रहा था, उसे नहीं पता था उसे कौन छू रहा है, उसे कौन उठा रहा है, बस वो दर्द से करार रही थी। हयाती को सच में बहुत ज़्यादा चोट लग गई थी कमर में। सब उसे उठाते हैं और जीप में बैठा देते हैं। इधर बुआ भी परेशान हो रही थी, बुआ तो रोने लगती है कि हाय क्या हो गया मेरी बेटी को। सौम्या हयाती के पास आती है और हयाती का कमर पकड़ के उसे पीठ के बल लिटा देती है और उसके कमर पे अपना हाथ रख हाथ रख के हयाती के कमर को दबाने लगती है, उसकी मालिश करती है जिससे कि हयाती को थोड़ा आराम मिले। और सौम्या बुआ को भी दिलासा देती है और वो कहती है कि हयाती को कुछ नहीं हुआ, बस कमर में थोड़ी सी चोट आई है, अभी ठीक हो जाएगा। थोड़ी देर के बाद वो सभी घर पहुंच जाते हैं और हयाती को सौम्या उठाती है और उसे कमरे तक छोड़ देती है और वो कहती है कि रात को गर्म तेल लगा लेना कमर पे, ठीक हो जाएगा कल तक। हयाती अंदर ही अंदर बहुत खुश थी कि उसे सौम्या ने छुआ, लेकिन बाहर से वो बहुत दर्द में थी। फिर रात भी हो जाती है और हयाती की बुआ तेल गर्म करती है और वो हयाती के कमर पे लगा रही थी। पीछे से सौम्या देख लेती है और वो कमरे के अंदर आ जाती है और वो बुआ से कहती है, अरे आप अच्छे से नहीं कर रहे हो, ऐसे तो इसका दर्द दो तीन दिनों में ठीक होगा, एक काम कीजिए आप छोड़िए मैं कर देती हूँ, क्योंकि मैंने और भी लोगों के किया है और, और मुझे पता है कि अगर कहीं पे मोच आई या चोट आए तो उसे गर्म तेल लगा के ठीक कर देना चाहिए और कैसे ठीक करते हैं ये भी मुझे पता है, तो बुआ जी ये तेल मुझे दो, मैं लगा देती हूँ। तो उसकी बुआ कहती है, हाँ बेटा आप लगा दो और जल्दी से मेरी बेटी को ठीक कर दो। हयाती तो जैसे हवा में उड़ने लगी थी कि एक तो उसे सौम्या ने छुआ, अब सौम्या उसे तेल भी लगाएगी, वो बहुत ही खुश थी। हयाती सौम्या को कहती है, चलो ये जो तुमने टी शर्ट पहनी इसे उतारो। तो हयाती कहती है, क्या मैं नहीं उतारूंगी, मुझे शर्म आ रही है। तो सौम्या कहती है, अरे शर्म, अगर तुम ऐसे ही शर्माते रही तो तुम्हारा दर्द कम नहीं होगा, जल्दी से ये उतारो, मैं अच्छे से तेल लगा दूंगी और तुम्हारी मालिश कर दूंगी, पक्का सुबह तक ठीक हो जाएगा। सौम्या की ये बात सुन के हयाती खुश हो जाती है। वो अपना टी शर्ट उतार देती है और वो पेट के बल लेट जाती है और उधर सौम्या जब हयाती की पूरी पूरा शरीर ऊपर से नीचे तक देखती है तो सौम्या को भी अंदर ही अंदर कुछ होता है, वो स्माइल करती है लेकिन थोड़ी देर के लिए। और फिर सौम्या हयाती के कमर पे जहाँ पे उसे दर्द हो रहा था वहाँ पे अच्छे से तेल लगा देती है और वहाँ पे दबाती भी है ताकि उसे अच्छा लगे। और थोड़ी ही देर के बाद हयाती की कमर में आराम मिलने लगता है। पता नहीं ये आराम उस मालिश का था या फिर सौम्या के हाथों के जादू का। हयाती तो अपनी आंखें बंद करके बस सौम्या के हाथों को महसूस कर रही थी और वो यही महसूस करते हुए सो जाती है। कुछ घंटों के बाद उसकी आंख खुलती है, वो देखती है कि उसके कमर में बिल्कुल भी दर्द नहीं हो रहा, लेकिन सौम्या उसके पास नहीं है। वो तुरंत उठती है, आसपास उसे ढूंढने लगती है। उसके सामने उसकी माँ आती है और वो कहती बेटा तेरा तेरा दर्द कैसा है? हयाती कहती मेरा दर्द तो सही है लेकिन सौम्या कहाँ है? तो फिर उसकी मम्मी कहती बेटा सौम्या तो पता नहीं कहाँ है, लेकिन उसने तुझे ये दवाई दी है, बहुत अच्छी इंसान है। सौम्या ने एक तो तेरी मालिश के ऊपर से तुझे दवाई भी दे दी, देख एक अनजान इंसान इतना अपना कैसे हो सकता है। अपनी माँ के मुंह से ये लफ्ज़ सुन के हयाती को बहुत अच्छा लगता है और हयाती अपनी माँ के हाथ से वो दवाइयाँ ले लेती है और उस दवाइयों को देखते रहती है। उसे बहुत खुशी हो रही थी कि उस दवाई को सौम्या ने दिया है। थोड़ी देर के बाद हयाती की मम्मी हयाती के लिए नाश्ता लेके आती है और हयाती उसे खा लेती है। उसके बाद वो दवाइयाँ भी खाती है और वो जब दवाई खा रही थी उसे ऐसा लग रहा था कि सौम्या खुद अपने हाथों से उसे खिला रही है। दवाई खाने के बाद वो थोड़ी सी लेट कर आराम करने लगती है और फिर रात हो जाती है और रात को वही खाना बनाते हैं और सभी आंगन में खाट पे कोई चारपाई पे सो जाता है और हयाती भी खाना खा के पानी पी के चारपाई पे लेट जाती है और वो इंतज़ार करती है कि कब सौम्या उसे उस छज्जे पे आए। और तुरंत ही सौम्या आ जाती है छत के पास और जब सौम्या हयाती को देखती है तो वो पूछ लेती है, हयाती तुम्हारा दर्द कैसा है? ये सुन के तो मानो हयाती बिल्कुल ही उड़ने लगती हवाओं में। मतलब समझ रहे हो ना, जिस जो तुम्हारी क्रश है वो तुम्हारा हालचाल पूछ ले तो तुम्हें कैसा लगेगा। ठीक वैसा ही हयाती को भी लग रहा था। वो तो खुशी खुशी कहती है कि हाँ मैं ठीक हूँ। फिर वो कहती नहीं नहीं अभी ठीक नहीं हूँ, अभी भी थोड़ा दर्द हो रहा है। तो सौम्या कहती कोई बात नहीं, कल तक ठीक हो जाएगा। और हयाती मन में अब ये सोच रही थी कि शायद सौम्या भी मेरे से दोस्ती करना चाहती है, शायद वो भी मुझे पसंद करती है। और हयाती खुद के मन में ही ख्याली पुलाव पकाई जा रही थी। फिर सौम्या हयाती का हालचाल पूछने के बाद वो चली जाती है और जब सौम्या जाती तो हयाती को अच्छा नहीं लगता और हयाती सोचती है कि क्यों ना मैं सौम्या के पास ही चली जाऊं। इसलिए हयाती दबे पांव उठती है और वो दबे पांव जब छत की तरफ बढ़ती है तो सौम्या उसे देख लेती है और वो कहती अरे अरे इधर क्यों आ रही हो, तुम्हें कुछ चाहिए क्या? तो हयाती कहती नहीं नहीं मुझे कुछ नहीं चाहिए, मेरा मन नहीं लग रहा अकेले नीचे, क्योंकि मेरा अभी की बात करने का मन हो रहा है, कोई है ही नहीं, तो मैं छत पे आ जाऊँ क्या? मैं आप लोगों को तंग नहीं करूँगी, मैं बस एक कोने में बैठ जाऊँगी।
तो सौम्या हंसती है और वो कहती है, ठीक है, आ जाओ। हयाती खुशी खुशी छत पे आ जाती है और वो एक कोने में बैठ जाती है और वो देखने लगती है कि सभी लोग क्या कर रहे हैं। वो देखती है कि सौम्या तैनात होके खड़ी है, आसपास देख रही है, निगरानी रख रही है और कुछ लोग हैं जो कि कुछ लैपटॉप में काम कर रहे थे। और सभी को देखने के बाद हयाती की नज़र फिर से सौम्या पे ही टिक जाती है। और जब सौम्या इधर उधर नज़रें घुमाने के बाद हयाती को देखती तो हयाती अपनी नज़रें चुराने लगती, वो नीचे देखती या वो किसी और को देखती, लेकिन जब सौम्या उसे देखती तो हयाती उसे नहीं देखती थी। और एक बार जब हयाती सौम्या को देखती है तो वो देखती है कि सौम्या तो उसे ही देख रही है, दोनों का आई कांटेक्ट हो जाता है। और इस बार हयाती सौम्या की आंखें बहुत ध्यान से देखती है और हयाती जब उसकी आंखें ध्यान से देखती है, वो देखती है कि सौम्या की आंखों में एक अज, एक अजीब सी घबराहट है, एक, एक अजीब सी डर है। ऐसा लग रहा था उसकी आंखें बहुत कुछ चिल्ला चिल्ला के कहना चाह रही हो। तो हयाती जो कि एक कोने में बैठी थी वो उठती है और वो सीधा सौम्या के सामने जाके खड़ी हो जाती है। तो सौम्या थोड़ा हिचकिचाती है, थोड़ा सा असहज होती है और वो कहती है, अरे हयाती तुम उठ के यहाँ क्यों आ गई, क्या हुआ है तुम्हें? तो हयाती हंसते हुए कहती है कि वो तुम मुझे ऐसे मुड़ मुड़ के देख रही थी ना बार बार, तो मैंने सोचा कि कहीं तुम्हारी गर्दन में मोच ना आ जाए, क्योंकि ऐसे पीछे मुड़ के देखोगी तो वो हो ही जाएगा ना, इसलिए मैंने सोचा कि आपके सामने ही आके खड़ी हो जाऊँ, आपको मुड़ने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। हयाती की ये बात सुन के सौम्या बहुत हंसती है। फिर हयाती कहती है, अच्छा ये जो तुम्हारे पास बंदूक है ना, ये मुझे भी चलाना सिखाओ ना। तो सौम्या कहती है, देखो ये बंदूक एक तो आम इंसान सीख नहीं सकते, और वैसे मैं तुम्हें सिखा देती, लेकिन तुम्हारी कमर में दर्द हो रहा है, तुम्हारे हाथ में भी दर्द हो रहा है, तुम इसे अभी नहीं चला सकती, मैं तुम्हें बाद में सिखा दूंगी। तो हयाती बहुत ज़िद करने लगती है और वो ज़िद में वो बंदूक ले लेती है। और जब हयाती वो बंदूक अपने हाथ में लेती है तो हयाती के हाथ में दर्द होने लगता है। सौम्या हयाती को दर्द में देख के उसके हाथ से बंदूक लेती है और वो कहती है, वो बोला था ना मैंने तुम्हें दर्द है अभी नहीं मत करो ऐसा, तुमने ऐसा क्यों किया? तो हयाती कहती है, पता नहीं मुझे लगा मुझे अब दर्द नहीं हो रहा, लेकिन मुझे तो दर्द हो रहा है। तो सौम्या कहती है, अब तुम यहाँ खड़ी नहीं रहोगी, तुम जहाँ से आई थी वहीं चली जाओ, जाओ चारपाई पे सो जाओ। तो हयाती सौम्या की बात मान लेती है और वो अपने हाथ का दर्द लेके नीचे चारपाई पे चली जाती है और वो सो जाती है। जब वो सुबह उठती है वो देखती है कि उसके कमर में हल्का हल्का दर्द हो रहा है और उसके हाथ में भी। तो हयाती सुबह कैसे वैसे उठती है और वो जाके अपना मुंह धोती है। मुंह धोने के बाद उसकी मम्मी उसके लिए ब्रेकफास्ट बना के लाती है। तो हयाती कहती है, मम्मी मैं ये पराठा खुद से तोड़ के नहीं खा पाऊंगी क्योंकि मेरे हाथ में दर्द हो रहा है, आप ही खिला दो ना। तो उसकी मम्मी कहती हाँ बेटा रुक जा मैं खिलाती हूँ, एक काम है किचन में वो करके आती हूँ, फिर मैं तुझे खिला दूंगी, तू इंतज़ार कर सकती है ना। तो हयाती कहती हाँ माँ मैं इंतज़ार कर लूँगी, जाओ आप आराम से आना। सौम्या तो कब का उठ चुकी थी और वो छत पे खड़ी होके हयाती और उसकी मम्मी की बातें सुन रही थी। फिर सौम्या नीचे आती है, उसके चेहरे पे एक स्माइल थी और हयाती जब सौम्या को देखती है तो हयाती के चेहरे पे भी एक स्माइल आ जाती है, उसका मॉर्निंग बहुत अच्छा हो जाता है। सौम्या हयाती के करीब आती है और वो कहती है कि तुम्हारी मम्मी को तो आने में टाइम है, क्या मैं तोड़ के खिला दूँ तुम्हें ये पराठा? ये बात हयाती की मम्मी भी सुन लेती है और वो कहती है हाँ सौम्या बेटा तू ही खिला दे, मुझे आने में टाइम लगेगा। तो हयाती कहती है चलो खिला दो तुम ही। तो सौम्या अपने हाथ से पराठा तोड़ने लगती है और हयाती सौम्या को देखते हुए मन में सोचती है कि वाह यार, लगता है किस्मत मेरे पे मेहरबान है, कल इसने मेरी मालिश की और आज अपने हाथों से खिला रही है, क्या बात है। फिर सौम्या बड़े प्यार से पराठा का एक निवाला हयाती के मुंह में डालती है, उसे खिलाती है और पता नहीं क्यों हयाती को शर्म आने लगती है। एक पल के लिए हयाती और सौम्या की नज़रें फिर से एक दूसरे से मिलती है तो सौम्या को भी पता नहीं क्या हो जाता है, वो थोड़ी देर के लिए उसे देखती रह जाती है। फिर वो अपनी नज़रें नीचे कर लेती है और उसे एक एक निवाला करके अच्छे से हयाती को खिला देती है। खिलाने के बाद सौम्या कहती है अच्छा कल तुम्हारे हाथ में भी दर्द हो रहा था, हाथ दिखाओ। तो हयाती तुरंत अपना हाथ सौम्या को दिखाती है तो सौम्या उसके हाथ पे अपना हाथ फेरती है और जहाँ पे दर्द हो रहा था वहाँ पे वो दबाने लगती है। और जब सौम्या उसे दबा रही थी तो अचानक से सौम्या को पता नहीं क्या हो जाता है, सौम्या के हाथ कपकपाने लगते हैं और सौम्या को पसीने आने लगते हैं और वो खड़ी होती है और वो छत पे चली जाती है और एक बार भी मुड़ के वो हयाती को नहीं देखती। हयाती पूछती भी कि सौम्या क्या हुआ, लेकिन सौम्या कुछ भी नहीं कहती। ये सब देख के हयाती को गुस्सा आ जाता है और वो कहती है यार इस लड़की को दिक्कत क्या है। तो हयाती गुस्से से खड़ी होती है और वो दरवाजे से बाहर जाने लगती है। बुआ उसे कहती है अरे कहाँ जा रही है अकेले? तो हयाती चिल्ला के कहती है वहीं जा रही हूँ जहाँ मैं पिछली बार गई थी। हयाती को तो सौम्या को सुनाना था कि वो कहाँ जा रही है, सौम्या उसकी बात सुन भी लेती है। और हयाती जब रास्ते में जा रही थी तो वो खेतों से ही जा रही थी और वो बार बार पीछे मुड़ मुड़ के देख रही थी कि सौम्या आ रही है या नहीं। थोड़ी दूर जाने के बाद वो देखती है कि सौम्या उसके पीछे आ रही है। सौम्या दौड़ के हयाती के पास आती है और उससे कहती है कि हयाती कहाँ जा रही हो, तुम्हारी कमर में दर्द है, तुम्हारी हाथ में दर्द है और तुम यहीं से गिरी थी, दोबारा मत गिर जाना। तो हयाती कहती है मैं गिरूँ पड़ी कुछ भी करूँ तुम्हें क्या, तुम्हें क्या फ़र्क पड़ता है मेरे से। तो सौम्या गुस्से से कहती है अच्छा अगर मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता ना तो तुम्हें ऐसे मालिश नहीं करती, तुम्हें अपने हाथों से नहीं खिलाती, तुम्हें दवाइयाँ नहीं देती, मैं मैंने तुम्हारे लिए इतना कुछ किया और तुम कह रही हो कि तुम्हें फ़र्क क्या पड़ता है, तुम वापस घर चल रही हो या फिर तुम्हारा हाथ पकड़ के लेके जाऊँ और तुम्हें एक छित्तर मारूँ। हयाती बस उसकी सुनती रहती है और कुछ भी नहीं कहती। तो सौम्या को गुस्सा आता है, वो उसके करीब जाती है और जब सौम्या हयाती के करीब जाती है तो सौम्या का पैर गोबर पे पड़ जाता है, उसके जूते में गोबर लग जाती है। और ये देख के हयाती को बहुत हंसी आती है और वो बच्चों की तरह खिलखिला के हंसने लगती है। और इधर सौम्या को भी हंसी आ जाती है और वो भी बहुत हंसने लगती है।
और हयाती ने पहली बार सौम्या को ऐसे हंसते हुए देखा था। हयाती का मन कर रहा था कि बस वो ऐसे ही हंसते हुए सौम्या को देखती जाए। हयाती कह देती है कि सौम्या तुम हंसते हुए बहुत अच्छी लगती हो, ऐसे ही हंसते रहा करो ना। इसकी बात सुन के साथ सौम्या को अच्छा नहीं लगता, वो अपनी हंसी रोक देती है और वो कहती है कि वापस घर चलो, तुम्हारी मम्मी तुम्हारी बुआ परेशान हो रही है।
और
सौम्या फिर से गुस्सा हो जाती है और वो गुस्से में वापस चली जाती है। और इधर हयाती को ये रियलाइज़ हो गया था कि सौम्या भी हयाती को पसंद करने लग गई, लेकिन सौम्या को पता नहीं क्या हो जाता है, जब भी वो करीब आती है उसे अचानक से कुछ याद आ जाता है और वो वापस दूर चली जाती है। और हयाती ये भी सोचती है कि सौम्या तो मेरे नज़दीक आना चाहती है, लेकिन उस वो चाहकर भी मेरे करीब नहीं आ पा रही है, उसे ऐसी कौन सी चीज़ है जो उसे मेरे करीब आने से रोक रही है। सौम्या अपना प्यार तो जताना चाहती थी हयाती पे, हयाती को बताना चाहती थी कि वो भी प्यार करती है, लेकिन वो बता नहीं पा रही थी। फिर हयाती भी अपने घर चली जाती है और पूरा दिन उसका छोटे मोटे कामों में निकल जाता है। और इधर सौम्या भी आती छज्जे के पास और वो एक बार हयाती को देखती और वापस चली जाती। हयाती को सौम्या का ये व्यवहार समझ नहीं आ रहा था। हयाती खुद से कहती आखिर सौम्या की दिक्कत क्या है, अगर ये मेरे से बात करना चाहती है तो आके बात करे ना, मैंने रोका थोड़ी है इसे। फिर रात हो जाती है और जब खाना बन जाता है तो हयाती को उसकी मम्मी खाना निकाल के देती है। हयाती खाना खुद से खा सकती थी, लेकिन वो कहती है कि मम्मी मेरे से खाना नहीं खाया जाएगा, आप ही खिला दो। तो उसकी मम्मी कहती है बेटा मुझे और भी काम है, तू खा लेना। हयाती कहती है ठीक है रहने दो, मुझे नहीं खाना। तो उसकी मम्मी कहती है अच्छा जैसे सुबह तुझे सौम्या ने खिलाया था, अभी भी सौम्या को बुला ले, सौम्या भी खाना खा लेगी और वो तुझे भी खिला देगी। तो हयाती कहती है मैं नहीं बुला रही उसको, आप ही बुला के लाओ। तो हयाती की मम्मी कहती है अरे एक तो ये लड़की ऊपर से इसकी ज़िद। तो हयाती की मम्मी सौम्या के पास जाती है और उससे कहती है बेटा हयाती के ना हाथों में दर्द हो रहा है, वो खुद से खाना नहीं खा पा रही, तू उसे खिला देना, मैं कुछ काम कर रही हूँ वरना मैं उसे खिला देती, और उसके ना हाथ में भी दर्द हो रहा है तो तू एक बार जैसे उसकी कमर में मालिश की थी उसके हाथ में भी कर दे। तो हयाती की मम्मी की बात सौम्या नहीं टालती, वो मान जाती है। और सौम्या नीचे आती है, वो नीचे आती है, वो देखती है कि हयाती मुंह नीचे लटका के बैठी हुई है। सौम्या उसके पास जाती है और वो कहती है क्या हुआ, तुम खाना क्यों नहीं खा रही हो, मुझे पता है कि तुम नाटक कर रही हो, तुम्हारे कहीं दर्द नहीं हो रहा। तो हयाती कहती है देखो अगर तुम्हें खाना नहीं खिलाना तो मत खिलाओ, लेकिन ऐसे मत बोलो, मुझे पता है कि मुझे दर्द हो रहा है। तो सौम्या कहती है अच्छा ठीक है सॉरी, चलो मैं खिला देती हूँ। तो सौम्या उसके पास बैठ जाती है और सौम्या जब हयाती को खिलाती है तो हयाती कहती है कि सौम्या क्या तुम मुझसे नाराज़ हो? तो सौम्या कहती है नहीं तो मैं थोड़ी तुमसे नाराज़ हूँ। तो हयाती कहती नहीं तुम मेरे से नाराज़ हो, तुम मुझे अनदेखा कर रही हो, वहाँ पे जब तुम मुझे मनाने आई थी तो तुम अकेले ही चली गई, मेरा हाथ पकड़ के वापस क्यों नहीं लाई मुझे? और सुबह जब तुम मेरा हाथ छू रही थी तो तुम्हारे हाथ क्यों कप कपा रहे थे और तुम क्यों ऐसे गुस्से में उठ के चली गई थी? और आज पूरा दिन तुमने मुझे देखा भी नहीं, देखा भी तो कुछ बोला भी नहीं, कोई इशारा भी नहीं किया। इसका मतलब मैं क्या समझूं? यही ना कि तुम मेरे से नाराज़ हो? उसकी बात सुन के सौम्या कुछ सोचती है और वो कहती है, पता नहीं, मुझे ये सारी चीज़ें अच्छी नहीं लग रही हैं। तो हयाती कहती है, क्या अच्छी नहीं लग रही तुम्हें? क्या तुम्हें हमारी दोस्ती अच्छी नहीं लग रही? तो सौम्या कहती है, दोस्ती? हमारे बीच जो भी है वो दोस्ती तो नहीं है। तो हयाती कहती क्या मतलब है तुम्हारा? तो सौम्या कहती देखो मैं जहाँ रहती हूँ वहाँ पे और भी लड़कियाँ हैं, मैं उनसे बात करती हूँ, लेकिन जो रिश्ता उनके साथ है वो रिश्ता तुम्हारे साथ नहीं है, मुझे इतना तो पता है। मैं बाकी लड़कियों को एक दोस्त की नज़र से या एक बहन की नज़र से देखती हूँ, लेकिन जब मैंने तुम्हें एक दोस्त की नज़र से देखने की कोशिश की तो मैं तुम्हें नहीं देख पाई। और जब भी मैं तुम्हें हंसते हुए देखती हूँ मुझे कुछ कुछ होता है, तो पता नहीं क्यों मुझे ये सब हो रहा है। तो मुझे लगा ये सारी चीज़ें सही नहीं है। तो हयाती सौम्या के हाथ पे अपना हाथ रख देती है और उसकी आंखों में नज़रें डाल के कहती है कि सौम्या मुझे बताओ, जब तुम मुझे देखती हो तो तुम्हें क्या क्या होता है? तो सौम्या थोड़ा हिचकिचाती है और वो कहती नहीं आ, कुछ नहीं होता, मुझे कुछ नहीं कहना है, तुम सो जाओ, रात हो चुकी है, मुझे नींद आ रही है, मैं जा रही हूँ। तो हयाती उसका हाथ पकड़ लेती है और वो कहती नहीं, आज मैं तुम्हें नहीं जाने दूंगी, आज जो भी तुम्हारे दिल में है मुझे बता के जाओ। तो मैं ऐसे रोज़ जाती हूँ लेकिन आज मैं तुम्हें बिल्कुल नहीं जाने दूंगी। तो सौम्या कहती क्यों नहीं जाने दोगी, क्या चाहती हो तुम, क्या बताऊँ मैं तुम्हें? तो हयाती कहती मैं बस ये चाहती हूँ कि तुम मुझे ये बता दो कि तुम ऐसी क्यों हो, तुम जब मुझे देखती हो तो तुम्हें क्या क्या होता है, तुम मुझे बताती क्यों नहीं अच्छे से, और ऐसी कौन सी चीज़ है जो तुम्हें मेरे करीब आने से रोक रही है। देखो सौम्या, मैं बच्ची नहीं हूँ, मैं जब भी तुम्हारी आंखें देखती हूँ तुम्हारी आंखें कुछ और कहती है, तुम्हारी ज़ुबान कुछ और कहती है। तो सौम्या कहती क्या कहना चाहती हो तुम, मुझे समझ नहीं आ रहा। तो हयाती कहती है समझ तो मुझे नहीं आ रहा, क्या तुम खुद खुद को समझना नहीं चाहती? क्या तुम्हें पता नहीं है कि तुम ऐसी क्यों हो? क्या तुम्हें समझ नहीं आ रहा कि तुम एक लड़की को क्यों पसंद कर रही हो? ये बात सुन के सौम्या की आंखें झलक जाती है, उसकी आंखों से आंसू आते हैं। तो हयाती उसे गले लगा लेती है। सौम्या कहती है मुझे समझ नहीं आ रहा, मुझे समझ नहीं आ रहा मैं ऐसे क्यों हूँ, क्यों मैं एक लड़की होकर लड़की को पसंद कर रही हूँ। मेरे साथ जितनी भी लड़कियाँ रहती हैं उनके साथ तो ऐसा नहीं है, वो तो लड़कों को पसंद करती है, लेकिन मैं जब लड़कों को देखती हूँ तो मुझे कुछ भी महसूस नहीं होता, लेकिन जब मैंने तुम्हें देखा तो मुझे बहुत कुछ महसूस हुआ। मुझे ऐसा क्यों महसूस हुआ मैं आज तक समझ नहीं पाई। सौम्या ये भी कहती है कि जब घर वालों को और जब समाज को पता चलेगा कि मैं ऐसी हूँ, एक लड़की हो के लड़की को पसंद करती हूँ, तो क्या बोलेंगे सब, क्या बीतेगी उन पे। तो हयाती उसे चुप कराती है और वो कहती है कुछ भी नहीं बोलेंगे, कोई कुछ नहीं बोलेगा, तुम भी कुछ मत बोलो, तुम खामोश हो जाओ, चुप हो जाओ। और सौम्या और हयाती सौम्या को गले लगा के उसे चुप कराती है, उसे सुकून देती है और हयाती ही धीरे धीरे लेट जाती है। सौम्या उससे गले लगे हुए थी तो वो भी सौ हयाती के ऊपर ही लेट जाती है और ऐसे ही दोनों की आंख लग जाती है और दोनों एक दूसरे के ऊपर ही रात को सो जाते हैं। सो गाइस ये था part 2. होप करती हूँ आपको ये कहानी पसंद आ रही होगी। पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। और आपको कहानी में कौन सा पार्ट अच्छा लगा और आपको इस कहानी में क्या क्या चाहिए मुझे कमेंट में ज़रूर बताना और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। और अगर आप मुझे इंस्टा पे फॉलो करना चाहते हो तो लिंक इन डिस्क्रिप्शन। अभी के लिए बस इतना ही, मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए बाय बाय।